वेलकम ट्वेल्थ क्लास, स्वागत है आपका आज के टॉपिक संयुक्त राष्ट्र संघ के अभिकरण या यूं कह लो agencies of UNO. Twelfth class, ये बात मैं बहुत क्लियर कर दूं, एक या दो नंबर के जो क्वेश्चन आएंगे वो इसी टॉपिक में से आएंगे और एक दो नंबर में जो ज़्यादातर आता है फुल फॉर्म, पूर्ण रूप, उसके मेन ऑब्जेक्टिव या मुख्य उद्देश्य या मुख्य कार्य या वर्क, तो इसलिए बहुत ध्यान से देखना, और मुख्यालय, कार्यालय वगैरह। तो सबसे पहला है हमारा अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन, ILO अगर लिखा आ जाता तो इसकी फुल फॉर्म रहेगी इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन। दूसरी एजेंसी आती है हमारी विश्व स्वास्थ्य संगठन, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन। इसकी स्थापना एस्टेब्लिशमेंट होती है 1948। इस संस्था की स्थापना का मुख्य उद्देश्य, मेन ऑब्जेक्टिव, विश्व के सभी देशों, all countries in the world, शारीरिक मानसिक स्वास्थ्य, फिजिकल एंड मेंटल हेल्थ में सुधार लाने का है, अच्छा करने का है। इस संस्था का कार्यालय या मुख्यालय जेनेवा, याद रखना जेनेवा जो स्विट्जरलैंड में शहर है वहां है। इसके बाद आता है खाद्य एवं कृषि संगठन, याद रखना इसकी शॉर्ट फॉर्म आती है FAO, तो फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन। इसका मुख्यालय रोम इटली में है। यह संगठन ऑर्गेनाइजेशन संस्था विभिन्न राष्ट्रों की कृषि, एग्रीकल्चर, भूमि, लैंड, वनों, फॉरेस्ट, पोषण, न्यूट्रिशन स्तर में वृद्धि या यूं कह लो इंक्रीजमेंट का प्रयास या एफर्ट करता है। अब ये सबसे इंपॉर्टेंट आती है और सबसे ज्यादा इसकी फुल फॉर्म में दिक्कत आती है। इसमें बहुत ध्यान से बात याद रखना, UNESCO, UNESCO जब भी आएगा तो उसकी संयुक्त राष्ट्र शैक्षिक विज्ञान एवं सांस्कृतिक संगठन, United Nations Educational Scientific and Cultural Organisation, इसकी फुल फॉर्म में बिल्कुल गलती मत कर देना। यह संगठन ऑर्गेनाइजेशन शिक्षा मतलब एजुकेशन, विज्ञान मतलब साइंस, स्वास्थ्य हेल्थ, संस्कृति कल्चरल संगठन विश्व को अज्ञान जो एनसाइंस और निरक्षरता इलिटरेसी से मुक्त कराने या फ्री कराने का कार्य या वर्क करता है। अब आता है यूनिसेफ। अब देखो यूनिसेफ में कई जगह पर सी के बाद में यहां पर ई भी लगा होता है, तो उसमें बिल्कुल कंफ्यूज मत हो जाना, क्योंकि उस ई का जो था एजुकेशन का यूज बोला जाता था। हालांकि अब इसका संयुक्त राष्ट्र संघ बाल कोष कर जाता कर दिया गया है, यूनाइटेड नेशंस चिल्ड्रन फंड बोल दिया गया, तो इसलिए ई वाला जो वर्ड है वो यहां नहीं लगाया गया है। यह संसार भर के ऑल इन द वर्ल्ड बच्चों या यूं कह लो चिल्ड्रन, प्रसूति गृहों मैटरनिटी सेंटर्स और शिशु कल्याण चाइल्ड वेलफेयर सेंटर्स की आवश्यकताओं या नीड को पूरा करता है या फुलफिल करता है। इसके बाद आता है संयुक्त राष्ट्र संघ मानव अधिकार आयोग, United Nations Human Rights Commission, इनके बिल्कुल भी कई बार फुल फॉर्म में दिक्कत कर जाते हैं। फुल फॉर्म आती है UNHRC। जब कभी UNHRC आ जाए तो इसका मतलब यही है United Nations Human Rights Commission, मतलब संयुक्त राष्ट्र संघ मानव अधिकार आयोग। यह आयोग मानव अधिकार ह्यूमन राइट्स पर इस्लामिक और अफ्रीकी राज्यों का नियंत्रण या कंट्रोल है, क्योंकि ज़्यादातर जो इस पे देश हावी हैं वो वही हैं जो अफ्रीका के हैं, और वो अफ्रीका के ज़्यादातर कंट्री इस्लामिक है। इसे चीन, क्यूबा, रूस द्वारा सहायता पहुंचाई जाती है। ये तीन देश इसकी बहुत सहायता या हेल्प करते हैं। इस आयोग की पहली सभा या यूं कह लो कि पहली बैठक 18 जून 2007 में हुई। पहली सभा में अफ्रीका के तेरह, अफ्रीका महाद्वीप के तेरह, एशिया के भी तेरह, पूर्वी यूरोप के छह, लैटिन अमेरिका और कैरेबियन राज्यों के आठ, पश्चिमी यूरोप के आठ सदस्यों सदस्यों मतलब देशों ने भाग लिया या पार्टिसिपेट किया। इसके बाद आता है संयुक्त राष्ट्र संघ शरणार्थी उच्चायोग UNHCR। जब कभी आ जाए तो आप United Nation High Commission for Refugees लिखोगे शरणार्थियों के लिए। इसकी स्थापना 14 दिसंबर 1950 को एस्टेब्लिशमेंट स्थापना हुई। यह शरणार्थियों के संरक्षण मतलब प्रोटेक्शन के लिए कार्य करती है। ये जो ऑर्गेनाइजेशन या संस्था है या एजेंसी है। इस संघ में 110 देशों के 6650 लोग या पीपल ने आज तक तीन सौ चौरासी, थ्री एटी फोर लाख विस्थापित जो ऐसे शरणार्थी जो अलग-अलग जगह से उठा दिए गए हैं उन लोगों की सहायता या हेल्प कर चुके हैं। इसके बाद आती है एक बहुत इंपॉर्टेंट एजेंसी। इस एजेंसी की फुल फॉर्म से लेकर इसकी स्थापना से लेकर इसके कार्य को बड़े ध्यान से सुनना और इसका मुख्यालय बहुत बार पूछा गया और बहुत बार गलती होती है। तो इसकी शॉर्ट फॉर्म है IAEA, International Atomic Energy Agency, अंतर्राष्ट्रीय आणविक ऊर्जा अभिकरण या एजेंसी। स्थापना उन्नीस सौ सत्तावन में हुई। मुख्यालय या कार्यालय ऑस्ट्रिया, कोई भी ऑस्ट्रेलिया मत लिख देना, ऑस्ट्रेलिया जो है वो अलग देश है, ऑस्ट्रिया अलग देश है। ये यूरोप में की राजधानी वियना या कैपिटल वियना में है। यह संगठन या ऑर्गेनाइजेशन परमाणु ऊर्जा न्यूक्लियर एनर्जी शांतिपूर्ण उपयोग पीसफुल यूज को बढ़ावा इंक्रीज और सैन्य उद्देश्यों में इसका इस्तेमाल मिलिट्री पर्पस में इसका यूज को रोकने या स्टॉप करने के लिए काम करता है। इस संगठन के अधिकारी या कह लो ऑफिसर्स नियमित कॉन्टिन्यू कॉन्टिन्यूअसली विश्व की परमाणु सुविधाओं की, न्यूक्लियर फैसिलिटीज की जांच करते रहते हैं या इंक्वायरी करते रहते हैं तथा नागरिक परमाणु संयंत्रों, देखो नागरिक मतलब सिविल, परमाणु मतलब न्यूक्लियर, संयंत्र मतलब प्लांट को इस्तेमाल सैन्य उद्देश्य या मिलिट्री पर्पस के लिए ना हो। मतलब कि जो एक देश में न्यूक्लियर प्लांट लगते हैं वो न्यूक्लियर प्लांट में एनर्जी, ऊर्जा, बिजली का उत्पादन होता है, लेकिन अगर वहां जो कच्चा माल यूरेनियम है उससे कोई परमाणु बम ना बना ले या मिलिट्री यूज ना करे, इसके लिए काम करते हैं ये। अन्य अंतर्राष्ट्रीय आर्थिक संगठन, बहुत सारे ऐसे आर्थिक संगठन हैं जो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर काम करते हैं। सबसे बड़ा और सबसे विशाल संगठन बोला जाता है WTO, world trade organisation, मतलब कि विश्व व्यापार संगठन। अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर द्वितीय विश्व युद्ध, सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद गैट समझौता होता है। याद रखना, विश्व व्यापार संगठन पहले गैट समझौता था, जिसका मतलब था general agreement on tariff and trade समझौता। यह सबसे पहला आर्थिक समझौता बोला जाता है। इसकी शुरुआत अक्टूबर उन्नीस सौ सैंतालीस या 1947 में हुई। इसे पहले डंकल समझौता भी बोला जाता था। तो गैट और डंकल एक ही बात है। 1 जनवरी उन्नीस सौ पचानवे, फर्स्ट ऑफ जनवरी 1995 को गैट समझौते का स्थान विश्व व्यापार संगठन या WTO ने ले लिया। इसकी सदस्य संख्या अब एक है। राइट नाउ प्रेजेंट में एक है या 164 इसके सदस्य, या सदस्य का मतलब देश इसके सदस्य हैं। WTO के कार्य, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये कई बार आया भी हुआ है। दो कार्य तो कम से कम आने चाहिए, वैसे मैं तीन बता रहा हूं। बहुपक्षीय मल्टीलेटरल एवं अंतर्राष्ट्रीय व्यापार इंटरनेशनल ट्रेड के नियम रूल के बारे में निर्णय लेकर, डिसीजन लेकर व्यापार समझौतों ट्रेड एग्रीमेंट को लागू या इंप्लीमेंट करना, व्यापारिक विवादों का निपटारा करना, जितने भी ट्रेड से संबंधित रिलेटेड डिस्प्यूट्स हैं उनको सॉल्व करना, निपटारा करना, विश्व व्यापार में बढ़ोतरी करना। अगर चार आ जाए तो आप इन तो थर्ड में दो अलग अलग हैं, इनको अलग अलग कर देना। विश्व व्यापार में बढ़ोतरी मतलब इंटरनेशनल ट्रेड में इंक्रीजमेंट करना या इंक्रीज करना, व्यापार संबंधी नियमों को बनाना, व्यापार मतलब ट्रेड संबंधी या रिलेटेड रूल्स को बनाना, ये इसका कार्य है। इसके बाद आप इसके बारे में पहले ही पढ़ चुके हैं यूरोपीय संघ। याद रखना यूरोपीय संघ के अब 27 मेंबर हैं, अभी भी हैं। आसियान के बारे में भी पढ़ चुके हैं, दक्षेस के बारे में पढ़ चुके हैं। इन सब वीडियोस को आप मेरी प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। तो ये सारे भी आर्थिक संगठन है जो रीजनल या क्षेत्रीय स्तर पर काम करते हैं। गैर सरकारी संगठन NGO, देखो, गैर सरकारी संगठन की सबसे पहले अर्थ और परिभाषा को समझ लो, मीनिंग एंड डेफिनेशन। अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर या इंटरनेशनल लेवल पर कुछ नए पात्र भी उभर कर आए हैं, कुछ नए ऐसे करेक्टर्स हैं जो राइज हुए हैं और वो गैर सरकारी है, मतलब नॉन गवर्नमेंट है, अर्थात जिनके पीछे कोई सरकार या देश नहीं है, जो खुद काम कर रहे हैं बिना किसी सरकार या गवर्नमेंट के हेल्प के या मदद के, या उनके पीछे कोई राजनीतिक शक्ति नहीं है या पॉलिटिकल पावर नहीं है, इन्हें बोला जाता है गैर सरकारी संगठन या एनजीओ। इनमें से कुछ इंपॉर्टेंट मैं आपको बता रहा हूं। ये सबसे इंपॉर्टेंट आज तक का सबसे इंपॉर्टेंट एनजीओ है इंटरनेशनल रेड क्रॉस सोसाइटी या अंतर्राष्ट्रीय रेड क्रॉस सोसाइटी। इसका कार्यालय मुख्यालय भी स्विट्जरलैंड के जेनेवा शहर में है, मुख्यालय हेडक्वार्टर। इसकी स्थापना सबसे पुराना है, देखो 1863 में हुई। इसका मुख्य कार्य कह लो या ऑब्जेक्टिव या उद्देश्य कह लो, युद्ध मतलब वॉर, संकट मतलब क्राइसिस के समय असहाय ऐसे लोग जो वॉर के वक्त घायल हो जाते हैं, जख्मी हो जाते हैं, वाउंडेड हो जाते हैं, ऐसे असहाय लोग या ये इधर उधर बेचारे रहने के लिए, सर्वाइवल के लिए मजबूर हो जाते हैं, ऐसे लोगों की सहायता करना इनका बहुत बड़ा काम है। हैंडीकैप भी हो जाते हैं, कई परमानेंट डिसेबल हो जाते हैं या विकलांग जिसे हम बोलते हैं या दिव्यांग, ऐसे लोगों की सहायता करना इसका मुख्य कार्य और उद्देश्य है। एमनेस्टी इंटरनेशनल, मैं इसके शुरुआत से पहले आपको बता दूं, कई बार पूछा जाता है एक नंबर में, मानव अधिकार या ह्यूमन राइट से संबंधित दो एनजीओ या नॉन गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन या गैर सरकारी संस्थाओं के नाम लिखो। तो एक और जिसके आगे आएगी वो दो, वो दोनों आपको मानव अधिकार से संबंधित है। तो एमनेस्टी इंटरनेशनल ये एक महत्वपूर्ण गैर सरकारी एनजीओ संगठन है। यह संगठन संगठन अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर, इंटरनेशनल लेवल पर मानव अधिकारों, ह्यूमन राइट्स से संबंधित रिलेटेड रिपोर्ट तैयार, रिपोर्ट को रेडी करना और उसे प्रकाशित या पब्लिश करना इसका मुख्य कार्य है। ये ये काम करता है एमनेस्टी इंटरनेशनल। अब आएगा दूसरा मानव अधिकारों से संबंधित human rights watch. देखो अब दो हो गए मानव अधिकारों से संबंधित, बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखना। इसकी कई बार फुल फॉर्म भी आ जाती है, H R W, human rights watch. यह एक अमेरिकी गैर सरकारी संस्था है, मतलब यह अमेरिका से संबंधित गैर सरकारी एनजीओ संगठन है। इसका मुख्य कार्य मानव अधिकारों, ह्यूमन राइट्स की अवहेलना, मतलब उसकी जो खिलाफ जाते हैं या अगेंस्ट की ओर विश्व भर के मीडिया का ध्यान को आकर्षित, मतलब पूरे वर्ल्ड के मीडिया का जो ध्यान है अपनी तरफ अट्रैक्ट करवाना है। अगर कहीं भी मानव अधिकारों के खिलाफ कुछ हुआ है या उनको अगेंस्ट गए हैं, कुचला गया है, उनके यूं कह लो किसी के मानव अधिकार छीन लिए गए, स्नैच किए गए हैं, तो पूरे वर्ल्ड का जो ध्यान है, अट्रैक्शन उस तरफ खींचता है। साथ ही अंतर्राष्ट्रीय आपराधिक न्यायालय स्थापित करने में एक ऐसा न्यायालय या कोर्ट जो जिसमें इंटरनेशनल स्तर पर अपराध से संबंधित हेल्प करता है जो या सहायता करता है। greenpeace, greenpeace इसके नाम से इसके अंदर चले जाने का पूरा, इसके पूरे अर्थ पता चल जाता है। greenpeace मतलब पर्यावरण से संबंधित और या यूं कह लो एनवायरनमेंट से रिलेटेड ये एक एनजीओ या संस्था है। यह संगठन पर्यावरण के शरण या अगर ये कोरिजन में थोड़ी दिक्कत हो रही है कोरोजन में, तो आप इसको लॉस भी लिख सकते हैं कि उसके लॉस को रोकने के लिए, स्टॉप करने के लिए, रोकने के लिए, स्टॉप करने के लिए विश्व समुदाय, वर्ल्ड कम्युनिटी का ध्यान आकर्षित या अट्रैक्ट करता है या आकर्षित करता है। तो ट्वेल्थ क्लास ये थी आपके सामने अंतर्राष्ट्रीय या संयुक्त राष्ट्र संघ के एजेंसीज या अभिकरण और एनजीओ गैर सरकारी संस्थाएं। एक दो नंबर का क्वेश्चन पक्का इनमें से फंसने के चांस है। इनको ठीक से नोट्स बना के ठीक से ही याद रखना। अब जल्दी मिलेंगे हम अगली वीडियो में। तो मैं हूं विक्रांत, आप देख रहे हैं political science 90 plus marks.